तो स्वागत है दोस्तों, मैं फिर से आपका मेरे YouTube channel fantasy selector पर। यहाँ पर हम बात करें WBBL 2023 के आज के दिन के दूसरे मैच की, जो कि खेला जाएगा मेलबर्न स्टार और ब्रिस्बेन हीट की टीमों के बीच में। और ये दोनों जो टीमें हैं इस टूर्नामेंट के अभी तक ग्यारह ग्यारह मैचेस खेल चुके हैं WBBL 2023 में, जिसमें मेलबर्न स्टार की स्थिति काफी खराब है। नीचे से दूसरे पायदान पर यह टीम है। आठ टीमों के इस टूर्नामेंट में सातवें नंबर पर पॉइंट्स टेबल में ग्यारह मैचेस में से केवल तीन मैच ये टीम जीत पाई है। जबकि ब्रिस्बेन हीट की बात करें तो ये टीम काफी अच्छी पोजीशन में है, ग्यारह में से सात मैचेस जीत करके पॉइंट्स टेबल में आठ नंबर आठ टीमों के इस टूर्नामेंट में ये टीम तीसरे नंबर पर है। और साथ ही साथ इन्हीं दोनों टीमों के बीच में जब एक मैच हुआ था इसी सीजन में 2023 के अंदर हेड टू हेड मैच जब हुआ था, तो उसमें भी ब्रिस्बेन हीट की ही टीम जीती थी। तो आज के इस मैच में जबकि जंक्शन ओवल मेलबर्न के मैदान पर खेला जाएगा यह मैच, जो कि मेलबर्न का एक तरह का होम ग्राउंड भी है, और बैक टू बैक दूसरा मैच वहां पर होगा आज के दिन पर। और यह मैच भारत के समय के हिसाब से तो उन्नीस नवंबर सुबह आठ बज के दस मिनट पर स्टार्ट होगा, एकदम सुबह। लेकिन वहां के लोकल टाइम के हिसाब से अगर हम बात करें जंक्शन ओवल मेलबर्न पर जहां पर यह मैच होगा, तो वहां पर दोपहर को एक बज के चालीस मिनट पर यह मैच स्टार्ट होगा। तो एक तो यहां पर बैक टू बैक दूसरा मैच होगा, तो विकेट एकदम अगर यूज्ड होती है तो किस तरीके से विकेट व्यवहार कर सकती है उसको पिच रिपोर्ट में डिटेल में समझेंगे। और, और साथ ही साथ ये चूंकि दूसरा मैच है और दोनों टीमों में से ब्रिस्बेन हीट का काफी अच्छा खासा डोमिनेशन है, और जो भी स्टैट्स हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल है इस वीडियो के अंदर, उस सभी चीजों को देखते हुए जब हम अपनी टीम बनाने जाते हैं, खास करके किसी भी फैंटेसी ऐप पर, उसमें भी ग्रैंड लीग की टीम जब बनाने जाते हैं तो हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में सबसे बेस्ट ऑप्शन कोई है जो डिफरेंशियल पिक के रूप में जा सकते हैं, तो है बेस हीथ, जो नंबर तीन पर बैटिंग कर रही है पिछले दो मैच से खास करके, और सेकंड लास्ट मैच में इन्होंने हाफ सेंचुरी भी लगाई थी। हालांकि आखिरी मैच उतना अच्छा नहीं गया था। जॉर्जिया रेडमैन एक सेफ पिक है, इनको लेकर के जाना ही है। बाकी बैटिंग सेक्शन में बात करें तो यहां से सोफिया डंकली अगर इनको ओपन करने का मौका मिलता है तो, और माया बाउचर, दोनों में से किसी एक को आपको अपनी टीम में रखना है और ग्रैंड लीग की टीम में आप दोनों को रख लेके जा सकते हैं अगर पहली इनिंग की बैटिंग हुई तो। तो दोनों में से कौन कितनी इंपॉर्टेंस रहेगी इनकी बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से भी, चूंकि माया बाउचर फिलहाल ओपन कर रही है, सोफिया डंकली ओपन नहीं कर रही, किसी भी मैच में आ सकती हैं वापस एज ए ओपनर। बाकी जो सेफ प्लेयर्स हैं ग्रेस हैरिस और मेग लेनिंग, इन दोनों में से किसको अपनी टीम में रखना है किसको नहीं, इसको भी एक्सप्लेन करूंगा वीडियो के अंदर। बाकी मिग्नॉन डुप्रीज, ये भी एक स्मॉल लीग की काफी बढ़िया ट्रम्प प्लेयर आपके लिए साबित हो सकती हैं। क्यों हो सकती हैं वो भी आपको पता चलेगा। बाकी आगे बढ़ते हुए ऑलराउंड सेक्शन की बात करें तो यहाँ से आपके पास ऑलराउंड सेक्शन में खास करके देखेंगे तो यहाँ पर जॉर्जिया वॉल, जो कि फिलहाल उतने इंपॉर्टेंट प्लेयर स्मॉल लीग के हिसाब से तो नहीं है, ग्रैंड लीग में क्यों आपको आज के इस मैच पे काफी सिंगल हंड्रेड विनिंग करवा सकती हैं। बाकी बॉलिंग सेक्शन में आए तो यहाँ से आपके पास कर्टनी सिपल, जिनका पिछला मैच काफी खराब रहा था, इस वजह से भी थोड़ा कम लोगों ने सिलेक्ट कर रखा है। इवन निकोला हैंकॉक, जिन्होंने चार विकेट ली लास्ट मैच में, बैटिंग भी बहुत अच्छी की, अब इनका सिलेक्शन परसेंटेज काफी हाई है। तो किस इनिंग के हिसाब से इन दोनों में से, चूंकि सेम टीम के लिए दोनों प्लेयर खेलती हैं कर्टनी सिपल और निकोला हैंकॉक, तो किसको लेना है किसको छोड़ना है या दोनों को लेकर के जाना है। और भी नीचे आए तो सासा मलोनी एक बढ़िया ऑप्शन है। टेस फ्लिंटॉफ एक लंबे ब्रेक के बाद पिछले वाले मैच में पहली बार ये प्लेइंग इलेवन में शामिल हुई, हालांकि बॉलिंग इनसे नहीं करवाया गया, पंद्रह रन की पारी खेली, तो इनकी क्या इंपॉर्टेंस होगी। और भी जो प्लेयर्स हैं जैसे लूसी हैमिल्टन हो गई, मिली इलिंगवर्थ हो गई और बाकी जो बॉलर्स हैं उनमें से कौन कौन सी प्लेयर कितनी इंपॉर्टेंट ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए होंगी, ये सारे एक्सप्लेनेशन इस पूरे वीडियो के दौरान आपको देखने को मिलने वाला है इस वीडियो में। तो ग्रैंड लीग की टीम आपकी काफी आसानी से बन पाएगी। तो शुरू से अंत तक पूरा वीडियो देखिएगा और शुरू करिएगा वीडियो को लाइक करके, ताकि मैं भी मोटिवेट हूं। और हजार लाइक्स अगर आप पूरा करवा देते हैं तो आपको छह ग्रैंड लीग की टीम मेरे टेलीग्राम पर मिलेगी। फिलहाल जैसा मैंने आपको बताया कि जहां पर यह मैच खेला जाएगा जंक्शन हॉल मेलबर्न के मैदान पर दोपहर को एक बज के चालीस मिनट पर, वहां के लोकल टाइम के हिसाब से मैच स्टार्ट होगा। यहाँ भारत के समय के हिसाब से तो सुबह आठ बज के दस मिनट पर यह मैच है। तो यहाँ पर अभी तक जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूं तो 9 WBBL के मैचेस हो चुके हैं। ये मैच जब स्टार्ट हो जाएगा तो 10वां मैच भी हो चुका होगा। और अभी तक देखने को मिला है कि इनिशियल हेल्प थोड़ी बहुत पेसर्स को होती है, लेकिन बैक टू बैक दूसरा मैच चूंकि इस विकेट पर होगा तो शायद पेसर्स के लिए उतना अच्छा कुछ खास ना हो, लेकिन सेकंड इनिंग में यहाँ पर स्पिनर्स गेम में आती हैं और इसी वजह से कोई भी टीम यहाँ पर आज जो टॉस जीतेगी स्ट्रेट अवे वो पहले बैटिंग करने का डिसीजन ले सकती है। क्योंकि वैसे भी अगर आप देखें तो जो नौ कंप्लीट मैचेस इस ग्राउंड पर खेले जा चुके हैं उसमें से सात बार बैटिंग पहले करने वाली टीम जीती है और दो बार बैटिंग सेकंड करने वाली टीम केवल जीती है। और उसमें स्पिनर को 67 विकेट्स, पेस को मिली है 45 विकेटें। और इस 67 विकेट्स में से अगर आप देखें तो 33 पहली इनिंग में, 34 सेकंड इनिंग में, तो स्पिनर्स का टोटल डोमिनेशन है दोनों ही इनिंग्स के अंदर। और पेसर्स की 45 में से 20 पहली इनिंग में, 25 सेकंड इनिंग में। तो सेकंड इनिंग में क्यों यहां पर बैटिंग उतना आसान है नहीं, वो आपको यहां से भी पता चलता है। और बाकी अगर आप मैचेस को भी देखें जिनके स्कोर्स यहां पर मैंने लिख रखे हैं, जैसे लास्ट वाला मैच मेलबर्न स्टार और मेलबर्न रेनेगेड्स का हुआ था इसी मैदान पर, और बैक टू बैक दो मैचेस हुए थे एक ही दिन पिछली बार भी, जहां पर पहला मैच ये था, दूसरा मैच ये था। और पहले मैच में अगर आप देखें तो उतने थोड़ा सा हाई स्कोरिंग गेम था इस मैच के मुकाबले। पहले इनिंग में ज्यादा रन बने, सेकंड इनिंग में रन उतने नहीं बने, और सेकंड इनिंग में दोनों को, पेस को और स्पिन को ज्यादा मात्रा में विकेटें मिली। सेम चीज इस मैच में भी देखने को मिला और यहाँ पर भी स्कोर चेंज नहीं हो पाया। एक मैच केवल ऐसा यहाँ पर पिछले तीन मैचेस में से रहा था जहां पर स्कोर चेंज हुआ था वन साइडेड तरीके से। पर्थ स्कॉर्चर्स की टीम जो कि टॉप की टीम है इस टूर्नामेंट की, उसने चेज कर दिया था बिना विकेट के बिना विकेट खोए। लेकिन उसके पहले भी मैचेस आप देखते चले तो सारे स्कोर्स यहाँ पर चेंज नहीं हो पाए। एक तो यहाँ पर चार विकेट से टीम जीती है एडिलेड स्ट्राइकर की, और एक यहाँ पर मैच जीती है चेज करते हुए पर्थ स्कॉर्चर्स की टीम। और ये दोनों टीमें टॉप की टीम है इस टूर्नामेंट की, किसी भी कंडीशन में मैचेस को जीतना जानती हैं। बाकी कोई भी टीम यहां पर अभी तक पहले बैटिंग करने के अलावा सेकंड बैटिंग करते हुए जीतते हुए देखने को नहीं मिली है। तो इस पिच रिपोर्ट के बेसिस पर खास करके इस बात को ध्यान में रखते हुए कि बैक टू बैक के सेकंड मैच इस ग्राउंड पर होगा, तो क्या सेम ट्रैक यूज किया जा रहा है या कोई डिफरेंट फ्रेश विकेट यूज किया जाएगा, उसकी जानकारी, प्लेइंग 11, बैटिंग ऑर्डर और फाइनल स्मॉल लीग की टीम। और अगर हजार लाइक्स इस वीडियो को आप पूरा कर देते हैं तो छह ग्रैंड लीग की टीम भी इस टेलीग्राम के चैनल पर आपको मिलेगा, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है और इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कमेंट में भी है। तो दोनों में से किसी भी जगह पर जाइए, जो लिंक है उसको क्लिक करिए, इस टेलीग्राम के चैनल पर पहुंचिए और नीचे के ज्वाइन बटन को इस तरह से क्लिक करिए, आप यहाँ पर ज्वाइन हो जाएंगे। हर एक मैच के सारे अपडेट्स आपको यहाँ पर फुल एंड फाइनल मिलते रहेंगे, चाहे वो वर्ल्ड कप का मैच हो, चाहे WBBL का मैच हो, जो भी आगे मैचेस आएंगे। तो जाकर के जल्दी से इसको ज्वाइन करिए। फिलहाल हम आगे बढ़ेंगे सबसे इंपॉर्टेंट फेज में इस वीडियो का, जो कि होने वाला है वो है प्लेइंग इलेवन का फेज। यहाँ पर आपको बैटिंग ऑर्डर तो पता चलेगा ही, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह होती है कि कौन कितने ओवर की बॉलिंग करेगी बॉलर और किस फेज में करेगी, मिडिल ओवर में, पावर प्ले में या डेथ ओवर में। पावर प्ले और डेथ ओवर दो ऐसी जगह होती है बॉलिंग करने की जहां पर विकेट लेने के सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं। और इस टीम की तरफ से अगर आप देखें तो मेग लैनिंग, माया बाउचर ओपन कर रही हैं, एलिस कैप्सी नंबर तीन पर बैटिंग करती हैं और एलिस कैप्सी ना सिर्फ बैटिंग करती हैं बल्कि बॉलिंग से भी अपना कॉन्ट्रीब्यूशन करती है। पिछले मैच में इन्होंने दो ओवर किए थे और ये चूंकि स्पिन ट्रैक होगा, पिछले वाला मैच जहां पर ये टीम खेली थी वहां पर पेसर्स को ज्यादा मदद थी और उस वजह से किम गार्थ ने पूरे चार ओवर के थे उस मैच में। इवन अगर आप देखें तो जो भी पेसर थी, जैसे वहां पर मिली इलिंगवर्थ को भी दो ओवर मिल गया था। इसके अलावा और अगर आप देखें तो टेस फ्लिंटॉफ को खिलाया तो था इन्होंने, लेकिन बॉलिंग इनको नहीं दी थी। तो इन इस टीम की तरफ से एनाबेल सदरलैंड ने भी पूरे चार ओवर की बॉलिंग पिछले मैच में किया था। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि बॉलिंग अगर सेकंड इनिंग की होगी तो जो स्पिनर्स हैं, सासा मलोनी हो गई, सोफी डे हो गई और साथ ही साथ एलिस कैप्सी हो गई, मेजोरिटी ओवर्स आपको यही तीनों करते हुए देखने को मिलेंगे। सासा मलोनी भी लास्ट मैच में दो ओवर किया था और तीन ओवर किए थे पिछले वाले मैच में सोफी डे ने। तीनों ही बहुत ही अच्छे स्पिनर्स हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस अभी तक रही है। और ये जो नंबर ऑफ ओवर्स आप यहाँ पर आप देख रहे हैं उसमें से किम गार्थ जिन्होंने पूरे अपनी टीम के लिए चार ओवर की बॉलिंग की थी, उसमें से दो ओवर इनके पावर प्ले के अंदर आए थे, बाकी दो ओवर जो थे वो मिडिल ओवर्स में थे। इसके अलावा एनाबेल सदरलैंड, इन्होंने भी चार में से एक ओवर किया था पावर प्ले में, दो ओवर किया था डेथ में। सोफी डे जिनकी आप देख ही पा रहे हैं यहाँ पर तीन ओवर की बॉलिंग की थी, उसमें से एक ओवर आया था पावर प्ले में, एक ओवर आया था बीसवां ओवर यानी कि डेथ में। और बाकी सासा मोलोनी जिन्होंने दो ही ओवर टोटल किए थे, दोनों ओवर इन्होंने डेथ में किए थे। ये एक खासियत रहती है सासा मोलोनी की, हालांकि विकेटें मिली है नहीं इनको बहुत ज्यादा, लेकिन इंपॉर्टेंस हमेशा ग्रैंड लीग के टीम में खास करके आपके लिए बनी रहेगी। बाकी बेंच की प्लेयर्स ये हैं जिनके कोई खास इंपॉर्टेंस है नहीं। रीस मैकेना को अगर खिलाती है ये टीम तो डेफिनेटली एक अच्छे डिफरेंशियल पिक हो सकती है। तो मेलबर्न स्टार की तरफ से सभी प्लेयर्स का रोल समझने के बाद और बॉलर्स की इंपॉर्टेंस को समझने के बाद अगर आप बात करें ब्रिस्बेन हीट की, और ध्यान से देखिएगा जो आपको मैंने बताया कि जो पावर प्ले या डेथ में बॉलिंग करती हैं बॉलर्स, उनका सिलेक्शन परसेंटेज जरूर चेक करिएगा, जो कि अभी आपको मैंने वीडियो को शुरू में दिखाया भी था स्क्रीन रिकॉर्डिंग बगल में, तो वहां से आपको पता चलेगा कि क्यों लोगों ने उनको नहीं ले रखा है, लेकिन आप लेके जा सकते हैं खास करके ग्रैंड लीग की टीम में। बाकी ब्रिस्बेन हीट की प्लेइंग इलेवन की अगर हम बात करें तो जॉर्जिया रेडमैन और ग्रेस हैरिस यहाँ पर ओपन करती हैं। उसमें से ग्रेस हैरिस आपको दो ओवर की बॉलिंग भी करते हुए दिखाई पड़ती है पिछले वाले मैच में, और जो दो ओवर इन्होंने किए थे उसको अगर आप देखें तो दो के दोनों ओवर इन्होंने डेथ में किए थे, ओवर नंबर सोलहवां और अठारहवां। तो बढ़िया बॉलिंग की थी, विकेटें भी ली थी। बाकी बेस हीथ नंबर तीन पर आती है, लोगों ने इनको पिक नहीं किया विकेट कीपिंग सेक्शन से, लेकिन इनकी इंपॉर्टेंस आगे आपको समझ में आएगी। बाकी अमेलिया केर हर मैच में ऑलमोस्ट चार ओवर करती हैं, यहाँ के आज के इस मैच के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है। एक तो डेथ में जरूर ये बॉल करेंगी, साथ ही साथ मिडिल ओवर्स में भी, और जो पावर सर्ज का एक फेज होता है जहां पर बैटिंग टीम को दो ओवर मिलते हैं ग्यारहवें से बीसवें ओवर के बीच में कि वो कोई भी दो ओवर पावर प्ले के हिसाब से खेले, पावर प्ले के हिसाब से फील्डिंग सेट करवा ले फील्डिंग टीम से, तो वहां पर भी ये बॉल करती हैं अमेलिया केर। बाकी आगे बढ़े तो यहाँ पर चार्ली not है, दो ही ओवर इन्होंने लास्ट मैच में किया था, लेकिन आज उम्मीद है कि इनको ज्यादा बॉलिंग मिलेगी। सेम सेम चीज जेस जोनासन के साथ भी होगी जिन्होंने तीन ओवर किए थे। चार्ली not में दो में से एक ओवर किया था पावर प्ले के अंदर, और बाकी जेस जोनासन की बात करें जो तीन ओवर इन्होंने किया था एक ओवर किया था उन्होंने पावर प्ले में, बाकी मिडिल ओवर्स में आए थे। इसके अलावा लूसी हैमिल्टन दो ओवर करती हैं हर मैच में, पिछले दो मैचेस से खेल रही है, दोनों के दोनों ओवर्स इनके पावर प्ले के ही अंदर आते हैं। और यहाँ पर थोड़ा इन्फॉर्मेशन गलत है, एक left arm medium pace bowler है, ये भी ध्यान में रखकर चलिएगा, ऑफ स्पिनर नहीं है, left arm fast medium bowling करती हैं लूसी हैमिल्टन। निकोला हैंकॉक चार ओवर करती हैं हर मैच में ऑलमोस्ट, और यहाँ पर इनके ओवर्स कम हो सकते हैं आज के इस मैच में अगर पहली इनिंग की बॉलिंग हुई तो, चूंकि स्पिन फ्रेंडली विकेट है, स्पेशली सेकंड इनिंग की बॉलिंग होती है तो कर्टनी सिपल ने भी लास्ट मैच पर तीन ओवर की बॉलिंग की थी और दोनों ही पावर प्ले के अंदर बॉल करे ना करे लेकिन डेथ में जरूर बॉलिंग करनी आती है, स्पेशली निकोला हैंकॉक जिन्होंने पिछले मैच में दोनों ओवर अपने डेथ के ओवर दो ओवर इन्होंने डेथ में किए थे चार में से। तो इस तरह से दोनों टीमों की तरफ से प्लेयर की इंपॉर्टेंस, खास करके बॉलर्स की इंपॉर्टेंस को समझने के बाद ये भी देखिए कि कर्टनी सिपल भी तीन ओवर करती हैं। लास्ट मैच में इनको पावर प्लेयर डेथ में तो बॉलिंग नहीं मिली थी, लेकिन चांसेस पूरे होंगे कि आज के मैच में डेथ में बॉलिंग करें। हालांकि लास्ट मैच अच्छा नहीं गया था, लेकिन आज का मैच काफी बेहतर जा सकता है। बाकी Lucy Hamilton, Jess Jonassen, Georgia Voll खास करके अगर इनको बॉलिंग मिल जाती है तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकती है। बाकी बेंच अगर आप देखें तो बेंच पर कोई खास इंपॉर्टेंट प्लेयर है नहीं, सेरा ग्लेन तो अवेलेबल है नहीं, तो इनके बारे में ज्यादा सोचने की जरूरत है नहीं। आगे बढ़ते हुए प्लेयर प्लेयर्स का अगर हम देखें, सबसे पहले रिसेंट फॉर्म, वो टीम है पहले मेलबर्न स्टार की टीम, इनकी स्थिति काफी खराब है इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर, जबकि बड़ी बड़ी प्लेयर खेलती हैं, मेग लैनिंग है, सोफिया डंकली है, एलिस कैप्सी है, माया बाउचर जैसी बड़ी बड़ी प्लेयर, इवन एनाबेल सदरलैंड है, तो किसी इंटरनेशनल टीम से यह टीम कम है नहीं, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत खराब रही है। उसका सबसे बड़ा कारण है सोफिया डंकली का आउट ऑफ फॉर्म होना, बुरी तरह से आउट ऑफ फॉर्म है। दो मैचेस केवल इनके अच्छे गए हैं, वो भी बॉलिंग की वजह से एक मैच और एक मैच बैटिंग की वजह से, बाकी ओवरऑल सारे मैचेस खराब हैं, उसी वजह से बैटिंग ऑर्डर में भी नीचे भेजा जा रहा है। मेग लैनिंग, इनका बैटिंग फॉर्म भी उतना बेहतर नहीं रहा है, बीच बीच में कुछ अच्छी पारियां जरूर आई हैं। एलिस कैप्सी कोई मैच अच्छा जाता है, कोई मैच खराब जाता है, बॉलिंग से कुछ खास कॉन्ट्रीब्यूशन इनका है नहीं, पिछले पांच मैच में केवल एक विकेट है, और बैटिंग से भी अगर आप देखें तो हाईएस्ट स्कोर इनका है सत्ताईस का। बाकी भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाया, लास्ट मैच तो वैसे भी खराब गया था। माया बाउचर से ओपन तो करवा रही है ये टीम पिछले दो मैच से, लेकिन अच्छे स्टार्ट को बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रही है। एनाबेल सदरलैंड ने शानदार बॉलिंग की है पूरे टूर्नामेंट के अंदर, पिछले मैच में हालांकि इनको विकेट नहीं मिला था। टेस्ट फ्लिंटॉफ पहली बार खेली, पंद्रह रन बनाए, बॉलिंग इनसे करवाया नहीं गया, है भी एक बॉलिंग ऑलराउंडर अच्छी। किम गार्थ की बात करें तो पिछले दो मैच से बैक टू बैक एक एक विकेट, उसके पहले चार मैच में कोई विकेट नहीं था। इसके अलावा मिली इलिंगवर्थ को भी पिछले चार मैच से कोई विकेट नहीं मिला है। रीस मैकेनो तो लास्ट मैच खेली भी नहीं थी। सैसा मोलोनी का देखा तो इनको भी विकेटें बिल्कुल नहीं मिली है, ग्यारह मैच में केवल एक ही विकेट है। इसके अलावा सोफी डे जबकि दो ओवर डेथ में करती हैं, बाकी सोफी डे की बात करें तो इन्होंने लगातार विकेटें ली हैं, पिछले चार ही मैचेस अगर आप उठा करके देखें तो ग्यारह विकेटें हैं, और बाकी नीचे के प्लेयर्स उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी सोफी रीड अगर खेलती हैं तो कई बार टॉप ऑर्डर पर बैटिंग करती हैं, उनके भी नंबर्स आप देख करके रखिए। बाकी हेड टू हेड वेन्यू देखें तो सोफिया डंकली के नंबर्स यहाँ पर भी आपको हेड टू हेड में भी और वेन्यू पर भी दोनों जगहों पर खराब है। इसके बाद यहाँ पर मेग लैनिंग के नंबर्स आपको बहुत ही आउटस्टैंडिंग दिखाई पड़ेंगे, केवल 27 मैच में हजार से ज्यादा रन इस मैदान पर इनके। एलिस कैप्सी के भी नंबर काफी ठीक ठाक है चूंकि ऑलराउंड परफॉर्म करती हैं। माया बाउचर के भी काफी एवरेज नंबर्स आपको देखने को मिलेंगे। एनाबेल सदरलैंड चूंकि बॉलिंग भी करती हैं, बैटिंग से भी नंबर देती है, तो आंकड़े ओवरऑल ठीक ठाक है, वेन्यू पर ज्यादा बेहतर है।
इसके अलावा टेस फ्लिंटॉफ के नंबर हेड टू हेड में अच्छा है, लेकिन इनका ये हमको समझना पड़ेगा बॉलिंग करेगी कि नहीं करेंगी। अगर हमको कोई अपडेट मिलता है मुझे तो आपको मैं टेलीग्राम पर शेयर करूंगा। बाकी निकोल फाल्टम है, Kim Garth as a bowler काफी कामयाब रही है, हाईएस्ट स्कोर इनका इसी टीम के खिलाफ आया है टी ट्वेंटीज में और सात में सात विकेट इस मैदान पर भी है। बाकी रीस मैकेना कुछ खास नहीं करती हुई दिखाई पड़ी है। सासा मोलोनी के भी नंबर्स काफी खराब है, हालांकि इस वेन्यू पर अच्छा है, चूंकि स्पिन फ्रेंडली विकेट होती है तो इनके ऑफ स्पिन बॉलिंग यहाँ पर काम आ सकती है अगर आप इसको देखें, और लोगों ने इनको पिक भी नहीं किया तो आपके लिए एक अच्छी ग्रैंड लीग की पिक होंगी। स्मॉल लीग में सजेस्ट नहीं करूंगा। बाकी सोफी डे, इनके भी नंबर्स इस मैदान पर अच्छे हैं, हेड टू हेड में भी ठीक ठाक है, छह मैच में चार विकेट, बाकी नीचे के प्लेयर्स का आप देख ही पा रहे होंगे। अब दूसरी टीम की बात करें, वो टीम है ब्रिस्बेन हीट। इनका भी रिसेंट फॉर्म प्लेयर्स का आप देखें तो ये टीम की स्थिति वैसे भी काफी अच्छी है, ग्यारह में से सात मैचेस ये टीम जीती हुई है और टेबल में नंबर तीसरे पर है। तो उसके सबसे बड़ा कारण है ग्रेस हैरिस का और साथ ही साथ ऊपर की जो बैटर्स हैं इनके फॉर्म, और पिछले वाले मैच में तो ग्रेस हैरिस ने भी फॉर्म में वापसी की, लंबे समय से फ्लॉप जा रही थी, पिछले मैच में पैंसठ रन भी बनाए और दो विकेटें भी ली और दोनों ओवर जो इन्होंने दो विकेटें लेने में की थी, दो ओवर दोनों डेथ में किया था, इस वजह से एक बार फिर से कप्तान के रूप में काफी बढ़िया पिक है। जॉर्जिया रेडमैन का पिछला मैच अच्छा नहीं गया था, उसके पहले बढ़िया फॉर्म में है। हालांकि अमेलिया केर के भी नंबर्स बहुत अच्छे नहीं रहे हैं एज ए बैटर, खास करके बॉलर ग्रुप में विकेटें इन्होंने लगातार ली हैं। मिग्नॉन डुप्रीज का आप देख सकते हैं ठीक ठाक से नंबर्स हैं, पिछले कुछ मैचेस से फॉर्म में है। जेस जोनासन का है सामने, इनको भी विकेटें उतनी नहीं मिली है। बीच में एक ऐसा मैच था जहां पर चार विकेटें ली, बाकी मैचेस अगर आप देखें तो लगातार विकेटलेस हैं। हालांकि ये मैदान इनके मतलब का होगा, सेकेंड इनिंग की बॉलिंग में काफी खतरनाक बॉलर हो सकते हैं। निकोला हैंकॉक का आप देख लीजिए, पिछले मैच में चार विकेट है। सैरा ग्लेन का आप देख लीजिए, अब तो ये फिलहाल अवेलेबल है नहीं। चार्ली नॉट का देख लीजिए, कर्टनी सिपल को भी लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला तो उसके पहले वाले मैच में दो विकेट है। और बाकी नीचे के जो प्लेयर्स में से बेस हीथ, जिन्होंने सेकंड लास्ट मैच पे इक्यावन की पारी खेली थी, पिछले मैच में तेरह रन की पारी खेली थी। पहली इनिंग की बैटिंग अगर इनके टीम की होती है तो एक बढ़िया पिक ये भी रहेंगी। इसके अलावा हेड टू हेड और वेन्यू स्टार्ट देखें तो यहाँ पर जॉर्जिया रेडमैन के नंबर अच्छे आपको देखने को नहीं मिलेंगे वेन्यू पर भी और हेड टू हेड में भी, लेकिन चूंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में बेस्ट पिक यही है, सेफ प्लेयर, तो इनको लेके जाना पड़ेगा स्मॉल लीग की टीम में। लेकिन बेस हीथ एक दूसरी अच्छी ऑप्शन है जिनको आप ट्राई कर सकते हैं, जिनका ना तो हेड टू हेड का कोई रिकॉर्ड है, इस मैदान पर एक मैच में उन्नीस रन जरूर इन्होंने बनाए हैं। इसके अलावा ग्रेस हैरिस के नंबर जबरदस्त हैं, वेन्यू पर थोड़े से खराब जरूर है लेकिन हेड टू हेड में काफी कमाल के हैं। इसके अलावा अमेलिया केर के बॉलिंग नंबर्स अच्छे हैं, बैटिंग नंबर्स अच्छे नहीं है। मिग्नॉन डुप्रीज के भी आंकड़े बहुत ही अच्छे हैं हेड टू हेड और वेन्यू दोनों जगहों पर, तो एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर, इसी वजह से आपको मैंने बताया भी था बैटिंग सेक्शन से। बाकी जॉर्जिया वॉल है, जेस जोनासन के भी नंबर काफी बढ़िया है, बाकी निकोला हैंकॉक के नंबर ठीक ठाक हैं। इधर सैरा ग्लेन तो फिलहाल नहीं खेल रही, बाकी चार्ली नॉट के भी नंबर एवरेज हैं, लेकिन इस मैदान पर जो एकमात्र मैच चार्ली नॉट ने खेला वहां पर तीन विकेटें भी हैं, तेईस रन भी हैं और फिंगर स्पिनर्स को यहाँ पर मदद भी मिलती है। आगे आप प्लेयर बैटल देखेंगे तो वहां पर भी आपको इनकी इंपॉर्टेंस समझ में आने वाली है। इसके अलावा कर्टनी सिबल के नंबर्स काफी खराब हैं, बाकी नीचे के जो प्लेयर्स हैं उनमें से कोई भी कोई खास प्रॉमिसिंग नंबर्स आपको देखने को नहीं मिलने वाले। आगे बढ़ते हुए प्लेयर बैटल की बात कर लें।
तो सबसे पहले हम बात करें मेलबर्न स्टार की बैटर्स की, जो ब्रिस्बेन हीट की बॉलर्स को जब फेस करते हैं तो उसमें से मेग लैनिंग आउट हो चुके हैं एक बार अमेलिया केर पर तेईस गेंद पर बत्तीस रन बना करके। सोफिया डंकली, अमेलिया केर और चार्ली नॉट दोनों पर आउट हुई हैं और इनको स्पिन पर वैसे भी दिक्कत होती है, भले ही चाहे ऊपर बैटिंग करे चाहे नीचे, और स्पिन आज के इस मैच में काम आने वाली भी है। बाकी यहाँ पर एक बार फिर से देखें इधर तो Alice Capsey, Sarah Glenn, Amelia Kerr और जेस जोनासन, स्पेशली इनको दिक्कत होती है लेग स्पिन पर, जो कि आपको साफ साफ यहाँ पर दिखाई पड़ेगा जो भी गेंद इनसे दूर जाती है। और जेस जोनासन ने भी इनको सत्रह रन देकर के एक बार आउट किया है। एनाबेल सदरलैंड का भी देखा तो यहाँ पर भी जेस जोनासन दो बार अट्ठाईस रन देकर के आउट कर चुके हैं, दो बार ग्रेस हैरिस आउट कर चुके हैं, दो बार निकोला हैंकॉक। तो नंबर्स किसी के खिलाफ अच्छे नहीं है। इसके बाद अगर हम बात करें माया बाउचर है, यहाँ पर आपको सोफी रेड दिखाई पड़ेंगे, उधर निकोल फाल्टम, तो इन दोनों का तो आप देख ही पा रहे होंगे, दोनों ही स्पिनर्स पर काफी खराब खेली हैं। साथ ही साथ माया बाउचर भी अगर आप देखें तो सेरा ग्लैन पर, अमेलिया केर पर और जेस जोनासन पर, तो बेसिकली जिस टाइप ऑफ बॉलिंग, जो भी बॉलिंग इनको बाहर गेंद निकालेगी वो मेलबर्न स्टार की बैटर्स को परेशान करेंगे। तो यहाँ पर आज के इस मैच में जेस जोनासन, अमेलिया केर और कुछ हद तक चार्ली नॉट जो कि अच्छी स्पिन बॉलिंग करती हैं, वो सारी की सारी बॉलर्स काफी इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। बाकी अब बात करें दूसरी टीम ब्रिस्बेन हीट की बैटर्स की, तो जॉर्जिया रेडमैन किम गार्थ पर दो बार, एलिस कैप्सी पर एक बार काफी सस्ते में आउट हो चुके हैं। इसी वजह से आपने देखा भी होगा हेड टू हेड के आंकड़े इनके उतने अच्छे नहीं हैं। ग्रेस हैरिस का देखें तो जो कि पिछले मैच में फॉर्म में वापसी करते हुए दिखाई पड़ी है, इनके आंकड़े किम गार्थ पर थोड़े से कमजोर हैं, बाकी नंबर्स काफी बढ़िया हैं। इधर आपको अमेलिया केर का दिखाई पड़ेगा, काफी एवरेज नंबर्स हैं टेस फ्लिंटॉफ और सासा मोलोनी पर, और बेस एलिस कैप्सी पर तीन बार आउट हो चुके हैं, छह गेंद पर केवल चार रन बना करके। तो केवल छह गेंद खेल करके तीन बार किसी बॉलर पर आउट हुई तो बेसिकली वो बनी ही है। बाकी यहाँ पर जॉर्जिया बॉल का देख लीजिए, टेस फ्लिंटॉफ और मोलोनी पर सस्ते में आउट हुई है। तो बेसिकली अगर टेस फ्लिंटॉफ से बॉलिंग करवाई जाती है तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट बॉलर हो सकती हैं। और बाकी सारे बैटर्स के भी प्लेयर बैटल, खास करके मिग्नॉन डुप्रीज का भी जरूर ध्यान से देख लीजिए, किसी के भी खिलाफ इनके नंबर्स अच्छे नहीं हैं। हालांकि हेड टू हेड के आंकड़े आपको काफी बेहतर दिखाई पड़े थे। तो आगे बढ़ते हुए टीम को भी बात कर लें जो हमारी होगी स्मॉल लीग के लिए, वो आपके सामने है। एक विकेट कीपर, दो बैटर, छह छह ऑलराउंडर और दो बॉलर। इसमें चेंजेस की संभावनाएं काफी हाई होंगी। बेसिकली इस बात को ध्यान में रखते हो कि कौन सी टीम पहले बॉलिंग या बैटिंग करेगी, तो उस हिसाब से हमारे बाकी कप्तान और कप्तान की चॉइसेस हमारे पास हैं। जेस जोनासन की टीम को अगर सेकंड बॉलिंग मिलती है तो ये कप्तान के रूप में काफी अच्छी सेफ ऑप्शन हो जाएंगे। ग्रेस हैरिस भी एक नाम रहेंगी। तो इस तरह से ये टीम बना करके सेफ रखिए। बाकी फाइनल टीम आपको मैं टेलीग्राम के चैनल पर दे दूंगा। विकेट के बारे में जानकारी काफी इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको मैं टेलीग्राम पर दूंगा, जिसका लिंक आपको मेरे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिलेगा। तो लिंक को जाकर के क्लिक करिए, टेलीग्राम को चैनल को ज्वाइन करिए और इस पूरे वीडियो को देख करके पूरा जरूर देखिए और ग्रैंड लीग की टीम जरूर बनाने की कोशिश करिए। और हजार बारह सौ लाइक्स अगर आप पूरा करवा देते हैं तो आपको मैं छह ग्रैंड लीग की टीम अपने टेलीग्राम पर तो दूंगा ही। तो फिलहाल ये वीडियो यहाँ पर होता है कंप्लीट। फिलहाल चलते हैं, नमस्कार।